नमस्कार दोस्तों, only super quiz YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आपको बहुत दिन हो गए English की क्लास लेते हुए, बहुत बच्चों की कमेंट आ रहे थे सर English की क्लास कब लगेगी, तो थोड़ा अर्जेंट वर्क होने की वजह से English क्लास नहीं बन पाई थी, लेकिन आज हम पूरा चैप्टर आज क्लियर कर देंगे। किसका? वॉइस का। तो इन वॉइस में आज हम पढ़ेंगे कि वॉइस क्या होती है, इसका कहाँ पे यूज करना है, और आपको वॉइस चेंज करना भी सिखाऊंगा। तो ये क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि 10-11 बच्चों से कुछ नहीं होने वाला, और बच्चे बुलाओ ताकि उन्हें भी वॉइस का पता चले कि competitive exam में कैसी वॉइस आती है। वॉइस के क्वेश्चन मिलेंगे, फिर अगली बार क्वेश्चन वॉइस के क्वेश्चन आएंगे, वो बहुत ही एडवांस लेवल के होंगे। तो आप इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, अपने दोस्तों को बुलाओ। तो आपके पास 30 सेकेंड्स हैं, आप क्लास को जल्दी से जल्दी शेयर करो। तो आपने क्लास को शेयर कर दिया होगा। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगे या कुछ समझ में आए तो क्लास को लाइक ज़रूर करें और only super quiz YouTube channel को सब्सक्राइब करें। तो वॉइस पढ़ते हैं। पहले देखिए वॉइस क्या है। वर्ब का वह रूप वॉइस कहलाता है जिससे पता चलता है कर्ता कोई काम करता है या कर्ता पर कोई काम होता है। यानी ऐसा व, ऐसा वाक्य का रूप, वर्ब का रूप वो वॉइस कहलाता है जिससे पता चले कि कर्ता कोई काम करता है। यानी मान लो ये राम है, ये करता है, ये किसी काम को करता है या उस पर काम होता है, या तो वो काम करता है या उस पर काम को होता है, उसे हम वॉइस कहते हैं। ठीक है, उस पर का उस कोई, जैसे ये ये तो समझ में आ गया होगा, कर्ता कोई काम करता है यानी इस राम ने कोई भी काम किया। कर्ता पर कोई काम होता है यानी कर्ता द्वारा कोई काम किया जाता है या कर्ता पर कोई काम होता है। ठीक है, ये competitive exam में इसकी डेफिनेशन नहीं आती, तो डेफिनेशन आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको इतना याद रखना है कर्ता का वॉइस वह रूप है वर्ब का जिसे पता चलता है कर्ता कोई काम करता है या कर्ता पर कोई काम होता है। ठीक है, अब वॉइस के दो टाइप्स होते हैं, आपने बचपन में पढ़ा होगा, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस। ठीक है, वर्ब का वह रूप एक्टिव वॉइस कहलाता है जिससे ज्ञात हो कर्ता को किसी कर्म पर करता है, यानी कर्ता कोई कार्य करता है किसी ऑब्जेक्ट पर या किसी कर्म पर। ठीक है, एक्टिव वॉइस तो वो होता है, बहुत ईजी है, मतलब कोई भी कॉमन सेंटेंस को हम एक्टिव वॉइस कहते हैं। जैसे इसमें मिलेगा आपको सब्जेक्ट, इसमें आपको लिखिए मिलेगा सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी नहीं मिलेगा, सिर्फ वर्ब मिलेगी और प्लस ऑब्जेक्ट। ठीक है, सिर्फ subject verb object, subject plus verb plus object, और कोई कॉम्प्लीमेंट भी मिल सकता है। ठीक है, एक्टिव वॉइस यानी कोई भी सिंपल सेंटेंस, लेकिन पैसिव वॉइस ये इंपॉर्टेंट है। वर्ब का वह रूप पैसिव वॉइस कहलाता है जिससे ये ज्ञात हो कि कर्म पर किसी क्रिया का प्रभाव पड़ता है, यानी ऑब्जेक्ट पर किसी वर्ब का प्रभाव पड़ता है तो वहाँ पर पैसिव वॉइस है। इसका स्ट्रक्चर देखिए, ऑब्जेक्ट यहाँ पे है ना, सब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट आ जाएगा, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट में चेंज हो जाएगा, फिर वह हेल्पिंग वर्ब और प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। आपको याद रखना है यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म ही लगेगी पैसिव वॉइस में, और याद रखना इसके साथ बाई लगेगा प्लस सब्जेक्ट। यानी देखिए मैं आपको सिंपल तरीके से समझाता हूँ, subject plus verb plus object, ये सेंटेंस होता है। ठीक है, अब ये तो एक्टिव वॉइस में होता है, हमें पता है। अब इसको पैसिव बनाना हो तो ऑब्जेक्ट को आगे ले जाएंगे, तो ऑब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब लग जाएगी वर्ब की जगह, वर्ब तो रहेगी, फिर यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है, और फिर ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट तो आगे आ लिया, तो बचा क्या, सब्जेक्ट, बाई भी लगाना है बीच में। ठीक है, एक्टिव पैसिव समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं। पैसिव वॉइस को प्रयोग कहाँ होता है? अब ये देखिए कि हम पैसिव वॉइस का यूज कहाँ पे करते हैं। जैसे जब क्रिया स्वतः नहीं होती बल्कि उसे किया जाता है, यानी कोई काम है वो खुद नहीं होता उसे किया जाता है, तब हम वहाँ पर पैसिव वॉइस का यूज होगा। कब? जब क्रिया खुद नहीं होता उसे किया जाता है। ठीक है, जैसे tea grows both in Assam and Ceylon. अब ये सिलोन क्या है? ये सिक्किम की राजधानी है शिलोंग, इंग्लिश में इसको सिलोन लिखते हैं। सॉरी, ये सिक्किम की राजधानी नहीं है, सिलोन मेघालय की राजधानी है, इसको हम इंग्लिश में ऐसे लिखते हैं। ठीक है, तो हम पैसिव वॉइस का यूज़ वहाँ पर करते हैं जब क्रिया खुद नहीं होता बल्कि उसे किया जाता है। ठीक है, जैसे ये चाय उगाई जाती है, चाय खुद थोड़ी उगती है, इसे उगाई जाती है कहाँ पर? असम और शिलोंग में। तो टी ग्रोज नहीं आएगा, tea is grown both in Assam and Ceylon ये आएगा। ठीक है, जब क्रिया महत्वपूर्ण हो यानी घटना।
जैसे he was rushed to the hospital where he was declared brought dead. अब इसमें देखिए, इस वाक्य में घटना महत्वपूर्ण है, यानी किसी दुर्घटना के बाद घायल व्यक्ति को तुरंत अस्पताल ले जाना और उसे मृत घोषित किया जाना। जहाँ घायल को अस्पताल ले जाने वाले लोग और ये घोषणा कर रहे हैं कि डॉक्टर को घायल मृत लाया गया अप्रासंगिक है, यानी ये कोई घटना है और घटना जब होती है तब हम वहाँ पर पैसिव वॉइस या यूज करते हैं, ये याद रखना है, ठीक है। जब कर्ता का पता नहीं या ये महत्वपूर्ण नहीं कि कर्ता ज्ञात हो, यानी जब सब्जेक्ट का हमें पता ही नहीं कि कौन है और या महत्वपूर्ण नहीं है सब्जेक्ट, तब हम वहाँ पर पैसिव वॉइस, जैसे people were relocated from the flood affected village, people were relocated relocated from the flood affected village. अब यहाँ पे पीपल है, अब ये महत्वपूर्ण नहीं है कि कौन से लोग हैं, बस इसमें सब्जेक्ट के अगर हम ये यहाँ पे भी यूज़ ना करें तो भी सेंटेंस ठीक होगा। आगे बढ़ते हैं, अब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया है इंडेफिनेट टेंस। इंडेफिनेट टेंस अब ये देखना है कि हम कैसे बनाएं, यानी आपको एक्टिव में मिलेगा सेंटेंस, आपको पैसिव में बनाना होगा। तो याद रखना आपको जब इंडेफिनेट टेंस मिले आपको एक्टिव में, इंडेफिनेट टेंस आपने टेंस में पढ़ा होगा, सिंपल प्रेजेंट या सिंपल पास्ट, सिंपल फ्यूचर और मॉडल। मॉडल भी आपको पढ़ा दिए थे मैंने, ठीक है। और अगर आपको कोई डाउट हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इस पीडीएफ की लिंक दे रखी है, तो आप वहाँ से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो इंडेफिनेट सिंप टेंस भी क्लियर हो जाएगा अब हमारा। सिंपल प्रेजेंट में क्या क्या फॉर्मेशन होती है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये तो अब मिलेगा आपको किसमें, ये एक्टिव में मिलेगा। आप पैसिव में चेंज करना हो तो object is M R plus verb की थर्ड फॉर्म। याद रखना पैसिव वॉइस में कोई भी हेल्पिंग वर्ब हो, इज एम आर, हैज़ है, वाज वर, उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है। और फिर बाई लगाना ना भूलें और फिर सब्जेक्ट, ठीक है। Object is M R was were, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और फिर सब्जेक्ट, नहीं फिर बाई, फिर सब्जेक्ट। ये तो हो गया सिंपल प्रेजेंट। अब सिंपल पास्ट देखिए, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब इसको चेंज करेंगे, ऑब्जेक्ट प्लस, अब सेकंड फॉर्म में यानी पास्ट में है, पास्ट की helping verb was were, was were, ठीक है। वाज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, मैंने आपको बताया कि वाज वर के बाद भी वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, प्लस बाय प्लस सब्जेक्ट। आ रहा है समझ में? Simple future, subject plus shall will plus verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। हमने ये पढ़ा था कि सिंपल फ्यूचर की फॉर्मेशन क्या होती है, subject plus shall will plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो इसमें हो जाएगा, इसको पैसिव में चेंज करेंगे, ऑब्जेक्ट और विल शैल का विल शैल रहेगा, विल शैल बी, याद रखना ये बी जुड़ जाएगा यहाँ पे विल शैल के बाद। और याद रखना मॉडल के बाद हमेशा पैसिव बनाते समय मॉडल के बाद बी जुड़ जाता है, बी ई, ठीक है।
ये शैल विल हमने मॉडल पढ़े थे तो इसके साथ बी आ गया, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और फिर बाई प्लस सब्जेक्ट। इसमें अब मॉडल देखिए सब्जेक्ट और फिर आपको मॉडल, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ऑब्जेक्ट। याद रख, मैंने आपको बताया था मॉडल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बताया था, मॉडल के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। तो ऑब्जेक्ट, ठीक है, modal plus be plus verb की third form plus by plus subject, ठीक है, आ गया समझ में। चेंज द वॉइस, अब ये कुछ सेंटेंस हैं, इनको वॉइस में चेंज करना है। पुलिस अरेस्टेड हिम, अब मैंने आपको बताया कि पैसिव वॉइस का यूज़ वहाँ पर होता है जब सब्जेक्ट में, जब सब्जेक्ट महत्वपूर्ण ना हो, ठीक है। तो इसकी पैसिव वॉइस बनेगी ही वॉज अरेस्टेड। अब अरेस्ट कौन कर सकता है? पुलिस ही कर सकती है। अब चोर डाकू तो अरेस्ट नहीं कर सकते, तो ये महत्वपूर्ण नहीं है बताना। People speak English all over the world, अब English is spoken all over the world by the people करेंगे तो भी सही होगा, नहीं करेंगे तो भी सही होगा, क्योंकि ये महत्वपूर्ण नहीं है। English एक भाषा है जो कौन बोल सकते हैं, जानवर तो बोल नहीं सकते, हम इंसानी भाषा बोलते हैं, English तो इंसान ही बोलते हैं। तो यहाँ पे वो पीपल आएगा, ज़रूरी नहीं है, यहाँ पे लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते। A teacher teaches English here, अब ये है ए टीचर, अब टीचर ज़रूरी तो नहीं है कि हम लगाएं या ना लगाएं, क्योंकि हमें पता है अब पढ़ा कौन सकता है, एक टीचर ही तो पढ़ा सकता है हमें। अब कई बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा नहीं सर मैडम भी तो पढ़ाती है, तो अपने माइंड का कन्फ्यूज़न दूर करिए। टीचर मेल भी हो सकता है और फीमेल, यानी मेल और फीमेल दोनों को हम टीचर कह सकते हैं। आ गया समझ में? तो English is taught here by the teacher करेंगे तो भी सही होगा, नहीं करेंगे तो भी सही होगा। नो वन डिज़ायर रायोट्स, तो riots are not desired. I will not tolerate this nonsense, this nonsense will not be tolerate by me. अब इसमें तो हमने आई का मी कर दिया, इतना तो आपने पढ़ा होगा कि आई का मी हो जाएगा, ही का हिज हो जाएगा, वी का सज हो जाएगा, ठीक है। अब इंडेफिनेट टेंस पढ़ लिया, आगे चलते हैं। इंडेफिनेट टेंस क्लियर हुआ तो सभी बच्चे यस लिखेंगे। और आपको कोई डाउट है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आगे चलते हैं। अब देखिए एक्सप्लेनेशन ऑफ सेंटेंस नंबर एक दो तीन। अब एक दो तीन सेंटेंस हमने पढ़े थे, उनके हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। कुछ क्रियाएं निश्चित सब्जेक्ट के द्वारा किए जाते हैं। ऐसे वाक्यों में एक्टिव वॉइस में उस सब्जेक्ट का प्रयोग करें जो सामान्यतः वह करता हो। अगर पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट का उल्लेख नहीं हो इसमें यही बताया गया है कि आप सब्जेक्ट में उस सब्जेक्ट में सॉरी एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट मिलेगा, लेकिन ज़रूरी नहीं कि पैसिव वॉइस में मिले। सेकंड देखिए, इसी प्रकार अगर किसी इंडेफिनेट प्रोनाउन या वैग नाउन के द्वारा किए जाएँ तो पैसिव वॉइस के पैसिव वॉइस में बाय प्लस सब्जेक्ट का प्रयोग नहीं करें। यानी यहाँ पर भी पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट के बाद बाय और सब बाय और सब्जेक्ट नहीं लगाना पैसिव वॉइस में, ठीक है। अब आगे देखिए, बी या उसके किसी फॉर्म्स अगर मेन वर्ब के स्थान पर प्रयुक्त हो तो पैसिव वॉइस नहीं हो सकता। अब बी की जो फॉर्म होती है कौन कौन सी होती है? बी की होती है is am are, is am are was were, ठीक है। आप सुन लीजिए, ये बोर्ड पे आपको साफ नहीं दिख रहा होगा। Is am are was were ये होती हैं। अगर ये मेन वर्ब है यहाँ पर, यानी इसके बाद कोई वर्ब नहीं है, ये ही मेन वर्ब है वाज वर या is M R, तो पैसिव वॉइस नहीं बन सकता। जैसे I am happy, अब इसका पैसिव वॉइस क्या बनाएंगे आप? इसका पैसिव वॉइस नहीं बन सकता। जैसे he should be polite, अब ये मेन वर्ब है बी, तो इसका पैसिव वॉइस नहीं बन पाएगा क्योंकि यहाँ पे वर्ब ही नहीं है, तो वर्ब नहीं है तो वॉइस कहाँ से बनेगी, ठीक है। अब इंडेफिनेट समझ में आ गया। अब पढ़ते हैं हम कॉन्टिन्यूस टेंस, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। अब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस की फॉर्मेशन मैंने टेंस में बताई थी, आपको याद भी होगी। Subject plus is am are plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G और प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये तो याद होगी। अब इसका पैसिव बनेंगे, ऑब्जेक्ट याद रखना आपको सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाना है, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बनाना है। तो पहले ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दिया, यहाँ पे ऑब्जेक्ट पहले आ गया, तो is M R तो रहेगा ऐसे कि ऐसे। तो is M R के बाद हमने बी लगा के I N G लगा देना है, यानी बीइंग लगा देना है is M R के बाद। कब? कॉन्टिन्यूस टेंस में। हर कॉन्टिन्यूस टेंस में बीइंग लगेगा, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म और बीइंग के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर बाय प्लस सब्जेक्ट। आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, आपको हमेशा पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। आपको एरर भी मिल सकता है, तो आपको यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म ही लगानी है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस बन गया। पास्ट कॉन्टिन्यूस देखिए, subject plus was were plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G plus object, ठीक है। तो इसका क्या बनेगा passive voice? Object plus was were plus being plus verb की third form plus by plus subject. नीचे एक इंपॉर्टेंट नोट दे रखा है, अगर पैसिव वॉइस कंटिन्यूस टेंस में हो तो बीइंग का प्रयोग करना न भूलें। यानी अगर पैसिव वॉइस कंटिन्यूस में हो, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस पास्ट कॉन्टिन्यूस, तो वहाँ पर बीइंग का प्रयोग न भूलें। और ये नीचे है फ्यूचर कॉन्टिन्यूस और मॉडल कॉन्टिन्यूस। अब मॉडल कॉन्टिन्यूस तो होता नहीं है क्योंकि मॉडल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, I N G नहीं लगती, तो मॉडल कॉन्टिन्यूस के पैसिव नहीं बनेगा। और future continuous subject plus shall will be, इसमें पहले बी आ रहा है तो यहाँ पर भी नहीं बनेगा।
ठीक है, आ गया समझ में। अब हम कुछ एग्जाम्पल देखेंगे, फिर आपको क्लियर हो जाएगा। एक्टिव है, देखिए, change the voice, the committee is looked into the matter, the committee is looked into the matter. अब नीचे आंसर, इसका आंसर लिख रखा है, the matter is being looked into by the committee, the matter is being looked into by the committee. ठीक है, ये तो आपको बना लिया, फिर समझा देता हूँ। ये the matter है, ऑब्जेक्ट है, इसको सब्जेक्ट बना दिया। इज़, तो इज़ के साथ हमने क्या पढ़ा था, इज़, फिर बीइंग, हाँ पढ़ा था हमने, इज़, इज़ आए और उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G I, तो बीइंग आएगा, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, लुक की थर्ड फॉर्म लुक्ड। और याद रखना इसमें जो वर्ड हैं, इसमें देखिए, इसमें जितने वर्ड हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात वर्ड तो लगे ही लगेंगे। इसमें आप कोई वर्ड हटा नहीं सकते, आप वर्ड जोड़ सकते हो। जैसे हमने देखा लुक्ड इनटू आ गया, इनटू इसमें भी था, दी मैटर इसमें भी है, इज है, इसमें बीइंग नहीं था लेकिन हमने जोड़ दिया, इसमें बाई नहीं था हमने जोड़ा, पर हम हटा नहीं सकते। अगर हम हटा देंगे इनटू तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, वर्ब के बाद आने वाले प्रीपोजिशन को प्लूरल वर्ब में लगाना नहीं भूले। अब हमने एक रूल पढ़ा था सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में कि वर्ब के बाद जो प्रीपोजिशन आते हैं, वर्ब के बाद जो प्रीपोजिशन आते हैं वो प्लूरल वर्ब होते हैं। ठीक है, अब ये देखिए इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में, प्रीवियस ईयर पेपर में आए थे SSC CGL में। तो ये देखिए, they are laughing at you, they are laughing at you. अब ये ऑब्जेक्ट है यू, ठीक है, इसका सब्जेक्ट बनाएंगे पहले, यही काम करना है हमें। यू, यू आ गया आगे। अब इसमें मेन वर्ब देखिए, हेल्पिंग वर्ब आर है, हमने पढ़ा था आर के बाद वर्ब की first form plus I N G है, तो क्या होगा, बीइंग आ जाएगा, आर बीइंग, और ये लाफ्ड है, लाफिंग, तो यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म लाफ्ड। और याद रखना इनके बाद है ना प्रीपोजिशन यूज होती है, मैं आपको वो सेंटेंस बताऊंगा जिनके बाद प्रीपोजिशन यूज होती है। तो लाफ्ड के बाद एट का यूज होता है, एट, और फिर बाई का यूज करना है हमें, और फिर दे का देम। ये भी आपको बता देता हूँ कि दे का देम क्यों हुआ। ये एक प्रोनाउन टेबल है, देखिए मैं बना देता हूँ, आई माई मी, ये हमने प्रोनाउन में पढ़ा था, ये नॉमिनेटिव केस, ये पॉजिटिव केस और ये ऑब्जेक्टिव केस। तो अगर सेंटेंस में एक्टिव वॉइस में आपको नॉमिनेटिव केस मिलेगा, आपको ऑब्जेक्टिव केस बना देना है। ठीक है, आई का मी हो जाएगा। और देखिए we our us, we our us, ठीक है, we our अस, तो ये नॉमिनेटिव, ये पॉजिटिव और ये ऑब्जेक्टिव, तो वी का अस हो जाएगा। You, your, you, he, his, him, she, her, her, it, its, it, और दे, there, them. तो यहाँ पे दे का देम हो गया, इसलिए यहाँ पर दे का देम हो, क्योंकि हम नॉमिनेटिव केस को ऑब्जेक्टिव केस बना देते हैं पैसिव बनाते समय।
ये देखिए, the accused is being produced before the court. अब दी कोर्ट ऑब्जेक्ट है तो दी कोर्ट आगे आ जाएगा, पर दी कोर्ट आगे नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि ये जो सेंटेंस है ना, ये पहले ही पैसिव में दे रखा है। हम नीचे वाला पढ़ेंगे, अभी इतना कंफ्यूज नहीं करना आपको। एक्टिव पढ़ेंगे, the police are producing the accused before the court. ठीक है, तो दी कोर्ट आगे नहीं आएगा। यहाँ पर एक रूल है, मैं अभी बता देता हूँ, फिर आप बाद में कंफ्यूज नहीं होगे। अगर सेंटेंस में दो सब दो ऑब्जेक्ट हैं, मान लीजिए ये कोई ऑब्जेक्ट है और ये कोई ऑब्जेक्ट है, तो आप इसके हिसाब से भी बना सकते हैं और इसके हिसाब से भी बना सकते हैं। यानी इसको पहले रख सकते हैं और इसको भी पहले रख सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है वो। ठीक है, तो इसने यहाँ पर दी अक्यूज्ड और दी कोर्ट यहाँ पे दो हैं, तो इसने पहले दी अक्यूज्ड को ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बना लिया। तो दी अक्यूज्ड आर और इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G है, तो इसमें बीइंग लग जाएगा। अब अक्यूज्ड क्या है, अक्यूज्ड एक ही है, तो यहाँ पर इज लगा और बिफोर दी कोर्ट। अब हमने बाय दी पुलिस क्यों नहीं लिखा? ऊपर हमने पढ़ा था कि सब्जेक्ट का महत्वपूर्ण हो ना हो हम लगाएंगे नहीं। यहाँ पर हम लगा भी सकते थे, पर सेंटेंस को सुंदर बनाने के लिए हमने नहीं लगाया। English में रूल है, सेंटेंस को सुंदर बनाने के लिए आप कुछ शब्द को हटा सकते हैं, पर ऐसे नहीं कि आपने मेन वर्ब, मेन वर्ब को ही हटा दिया, जैसे इज हटा दिया, बीइंग हटा, प्रोड्यूस हटा दिया, ऐसे नहीं, आप सब्जेक्ट को हटा सकते हैं। ठीक है, right to protest peacefully is being demanded by the revolutionaries. अब ये भी पैसेज है, पैसिव वॉइस में है। एक्टिव क्या बनेगा, the revolutionary are demanding right to protest peacefully. ठीक है, अब इसका हम एक्टिव देखेंगे, पैसिव आपको बनाना है। You were not taking the exam seriously, इसको समझिए आप, you are not taking the exam seriously, तो दी एग्ज़ाम यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, तो दी एग्ज़ाम यहाँ पे सब्जेक्ट बन जाएगा। यहाँ पे मत देखिए एग्ज़ाम आंसर मत देखिए, सब्जेक्ट बन जाएगा। ठीक है, फिर हमने हेल्पिंग वर्ब लगानी है, वर है तो इसके साथ I N G भी लग रहा है ना, तो क्या आ जाएगा, बीइंग लगेगा, वाज लग जाएगा, दी एग्ज़ाम वाज। ठीक है, प्लस यहाँ पे बीइंग लग जाएगा, वाज नोट है, अब ये नेगेटिव में है तो नोट लग जाएगा, नॉट बीइंग और वर्ब की third form take took taken, तो वर्ब की third form taken seriously by you. हो गया क्लियर।